तो आज मैं आपको fonts के बारे में बताने वाला हूँ। मेजरली दो कैटेगरी के fonts होते हैं, एक होते हैं serif और दूसरे होते हैं San सेरिफ्स। तो आइए समझते हैं इन दोनों में डिफरेंस क्या है। जो serif फॉन्ट होता है उसमें आप देखोगे कि जो कैरेक्टर्स होते हैं उसके एंडिंग पे इस तरह के स्ट्रोक्स होते हैं, और जो San serif होता है उसमें कोई स्ट्रोक्स नहीं होता। तो सैन का एक्चुअल मीनिंग होता है विदाउट, यानी कि फ्रेंच में सैन को बोला जाता है विदाउट, यानी कि serif और विदाउट serif या फिर San serif.
क्या आपको इस फैक्ट के बारे में पता था? अगर नहीं पता था इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ऐसे इंटरेस्टिंग facts डिजाइन और टेक्नोलॉजी रिलेटेड अगर आपको देखने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।